Hello friends, C plus plus के इस लेक्चर में आज हम देखने वाले हैं inheritance in C plus plus. ये जो देखने वाले हैं हम ये वीडियो, ये Part 1 है। इसके अलावा भी Inheritance के 3 से 4 पार्ट्स होंगे। हर एक पार्ट में जितने भी टाइप्स वगैरह जो भी चीज़ें हैं, सारी चीज़ें हम प्रोग्राम के थ्रू समझेंगे। तो आइए पार्ट इंट्रोडक्शन के इस पार्ट में बात करते हैं। सबसे पहले तो Inheritance क्या है। Inheritance is the capability of one class to acquire properties and characteristics from another class. मतलब कोई एक क्लास है जो क्या कर रही है, किसी और क्लास से बन रही है या फिर उसकी प्रॉपर्टीज़ को ले रही है। मैं लगे तो एक एग्जांपल के थ्रू आप लोगों को समझाता हूँ। तो सबसे पहले तो ये मैंने कोड ब्लॉक सॉफ्टवेयर ओपन किया और जिसमें ये हेडर फाइल्स मैंने लिखी हुई है। उसके बाद ये मेन मैंने लिखा हुआ है। ठीक है, मुझे एक क्लास बनाना है तो क्या लिखना पड़ेगा, क्लास कीवर्ड लिखना पड़ेगा। जैसे मैं क्लास का नाम रख देता हूँ Samsung, Samsung का कोई फ़ोन था, जैसे एस वन आया था सबसे पहले, एस वन लिख देता हूँ। ये क्लास मैंने बना ली। ओके, ये क्लास बनाने के बाद मैं इसमें लिखता हूँ इंट या फिर इंट स्पीकर, जो पहला फ़ोन आया था उसमें स्पीकर था। ओके, उसके बाद उसी फ़ोन में था इंट माइक, माइक भी था। ओके, ये दो चीज़ें मैंने ले ली हैं। अब आगे बात करते हैं। ठीक है, ये क्लास तो बन गई है, एक क्लास और मैं बना लेता हूँ। अच्छा, मुझे इसका ऑब्जेक्ट बनाना है तो क्या लिखना पड़ेगा, क्लास का नाम Samsung एस वन, ये मैंने लिख दिया क्लास का नाम। अब मैं लिखता हूँ ए वन ऑब्जेक्ट का नाम, ए टू ऑब्जेक्ट का नाम। इसका क्या मतलब है, मैं डायग्राम के थ्रू बताता हूँ। इसका ये मतलब है कि मैंने एक ब्लॉक बनाया है ए वन नाम का, एक ब्लॉक बनाया है ए टू नाम का। लगे तो दोनों के नाम भी रख देता हूँ, इसका नाम मैं रख देता हूँ ए वन और जो दूसरा ब्लॉक है उसका नाम रख देता हूँ ए टू। ये जो ए वन ब्लॉक है इसके अंदर क्या होंगे, दो ब्लॉक्स होंगे। पहला ब्लॉक जो होगा वो हमारा, उसका नाम हमने स्पीकर रखा है और दूसरा माइक, ऐसे ब्लॉक बनेंगे। तो मैं इसके अंदर लिख देता हूँ कि जो पहला ब्लॉक है वो है स्पीकर, पूरा नहीं लिख रहा हूँ, और जो दूसरा ब्लॉक है उसका नाम है माइक। ये दोनों चीज़ें मैंने लिख दी यहाँ पे। अच्छा, यही चीज़ तो नीचे भी होने वाली है, मतलब किसके लिए, दूसरा जो ब्लॉक बना होगा उसके लिए भी। तो मान लेते हैं उसमें भी ये चीज़ें आ चुकी हैं। ओके, अब आगे क्या। अच्छा, लेकिन ये दोनों प्राइवेट है, मतलब ये भी प्राइवेट है, तो मैं इसे कुछ देर के लिए पब्लिक कर देता हूँ। अच्छा, मुझे एक क्लास और बनानी है तो मैं क्या लिखूंगा, सिंपली मान लेते हैं मार्केट में नया फ़ोन आ चुका है Samsung एस टू, पहला फ़ोन आया था एस वन, तो मैं लिखता हूँ क्लास Samsung S two. Okay, ये दूसरा, दूसरी क्लास मैंने बना ली है। हाँ, इसमें नए फीचर्स हैं। इसमें है इंट, मैं ले लेता हूँ रेडियो, कि इसमें रेडियो है, और इंट ले लेता हूँ जैसे सेंसर्स है इसमें, सेंसर्स। ओके, हाँ, लेकिन इसमें स्पीकर और माइक भी है, मतलब जो ऊपर वाली क्लास में था वही चीज़ें इसमें भी है। तो मुझे यहाँ लिखना पड़ेगा इंट स्पीकर और यहाँ लिखना पड़ेगा इंट माइक। वो चीज़ें तो है इसमें, जो पहले थी वो तो है, लेकिन इसमें नई चीज़ें आ चुकी हैं। क्या क्या आया है? एक रेडियो आया है और दूसरा सेंसर आया हुआ है। तो इससे क्या हुआ, सी प्लस प्लस का कहना यह है कि अगर आपने एक कोड को एक बार लिख लिया है, देखो ये लाइंस पहले से लिखी हुई है, तो आप उसका रीयूज़ करो, उसे फिर से ना लिखो, रीराइट ना करो, उसका रीयूज़ करो। मतलब इस क्लास की ज़रूरत है आपको, इस क्लास के जो मेंबर्स हैं ये दोनों, ये इस क्लास के अंदर भी हैं, तो इसे ना लिखो, यहाँ से हटा दो, इसे आप नहीं लिख सकते। उन क्लास का रीयूज़ करो, उस क्लास के मेंबर्स का। अच्छा, अगर आप ऑब्जेक्ट बनाते हो, मान लेते हैं मैं अभी ये चीज़ें वैसे ही रखता हूँ, मैं अगर ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो मुझे लिखना पड़ेगा Samsung S two. S two का ऑब्जेक्ट बनाने के लिए मैं लिखता हूँ B one comma B two. Okay, ये दोनों चीज़ें मैंने यहाँ लिख ली है, मतलब मैंने एक ब्लॉक, एक ही ब्लॉक रखता हूँ, अभी जगह कम है डायग्राम के लिए तो एक ही रखता हूँ। हाँ, तो कैसा ब्लॉक बनेगा? ये ब्लॉक तो बनेगा बड़ा, जिसके अंदर ये चीज़ें तो होने वाली हैं, क्या स्पीकर और माइक तो है, तो लगे तो ये वाला पोर्शन मैं लगे तो यहाँ ले लेता हूँ। इसके साथ और क्या है, इसके साथ दो नए ब्लॉक्स बने हुए हैं, एक है रेडियो और दूसरा है सेंसर्स। तो मतलब दो नए ब्लॉक्स भी हैं इसमें, एक रेडियो है और दूसरा जो है वो है सेंसर। तो मैं उन्हें भी लिख लेता हूँ यहाँ पे। पहला वाला जो ब्लॉक है वो है रेडियो और जो दूसरा ब्लॉक है वो है सेंसर। ऐसे ब्लॉक है। तो ये काम भी मैंने कर लिया। हाँ, ये ऐसे तो बन सकता है, लेकिन सी प्लस प्लस का कहना यह है कि आप जो भी ब्लॉक बना रहे हो उस ब्लॉक्स का रीयूज़ करो। आप क्या कर रहे हो कि ये जो स्पीकर और माइक है आप फिर से लिख रहे हो, देखो क्लास में मैंने फिर से लिखा है, ऊपर भी लिखा था, तो ये ना करो, मतलब उसकी प्रॉपर्टीज़ जो है किसी और क्लास की प्रॉपर्टीज़, उसका यूज़ आप करो। मतलब ये दोनों चीज़ें मैं हटाता हूँ, हटा दी मैंने। उसका यूज़ करने के लिए आपको सिर्फ यहाँ लिखना पड़ेगा कोलन और उस क्लास का नाम।
Samsung S one हो गया। इससे क्या होगा कि ये दोनों चीज़ें इसमें भी हैं, मतलब पुरानी जो बेस क्लास थी, पुरानी क्लास, उसे बेस क्लास कहा जाता है। अब ये नई क्लास बन गई। नई क्लास मतलब चाइल्ड क्लास जो पुरानी क्लास की मदद से बनी हुई है, इसे ही तो Inheritance कहा जाता है। जब हम किसी और क्लास की प्रॉपर्टीज़ का यूज़ किसी और क्लास के अंदर करते हैं तो ये नई क्लास जो बनती है इसे चाइल्ड क्लास कहा जाता है, और जो पुरानी क्लास बनती है इसे पेरेंट क्लास कहा जाता है। अब भी सही है, ये ये सही है, ऐसे भी लिखा जा सकता है। हाँ, मैंने पब्लिक प्रोटेक्टेड प्राइवेट नहीं लिखा है, आप चाहो तो यहाँ एक्सेस स्पेसिफायर्स लिख सकते हो, जैसे आपने यहाँ लिख दिया पब्लिक, ऐसे भी आप लिख सकते हो, ये आपकी चॉइस है। हो गया। अच्छा, अब डेफिनेशन पढ़ते हैं। डेफिनेशन क्या है? Inheritance is the capability of one class to acquire properties and characteristics from another class. The class whose properties are inherited by other class is called parent class or base class. मतलब ऐसी क्लास जिसका यूज हम कर रहे हैं किसी और क्लास के लिए तो उसे पेरेंट बोला जाता है। And the class which inherits properties of other class, और ऐसी क्लास जो किसी और का प्रॉपर्टी ले रही है उसे बोलते हैं चाइल्ड क्लास और डिराइव्ड क्लास और सब क्लास। तो ये तीन नाम दिए हुए हैं। इसके अलावा inheritance makes the code reusable, code का रीयूज हम कर पा रहे हैं, यही तो सी प्लस प्लस कहता है कि रीयूज करो, तो Inheritance हमें रीयूजेबिलिटी प्रोवाइड करता है। When we inherit an existing class, all its methods and fields become available in the new class. जब हम उनका यूज़ करते हैं तो मेथड्स और जो फील्ड्स होते हैं वो अवेलेबल हो जाते हैं नए क्लास के लिए। Hence code is reused. एक नोट दी हुई है, all members of class except private are inheritance inherited. मतलब इसका ये मतलब है कि अगर कोई क्लास के मेंबर्स प्राइवेट हैं और आप उनका यूज़ करना चाहते हो तो आप वो नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो प्राइवेट हैं, किसी और क्लास में नहीं चलने वाले, वो वहाँ पे भी प्राइवेट ही माने जाएंगे। तो ये नोट दिया हुआ है, आपको याद रखना है। ये सिंटैक्स है, क्लास का नाम लिखो, चाइल्ड क्लास का नाम जो मैंने दूसरी बनाई थी Samsung एस टू, कोलन लगा के मैंने लिखा था पब्लिक, और नई वाली पेरेंट का, वो जो पुरानी क्लास थी पेरेंट वाली उसका नाम लिखा था Samsung एस वन। यही तो है। और इसके अलावा ये टाइप्स है, ये सारे टाइप्स हम अगले के अगले लेक्चर्स में बात करने वाले हैं। सिंगल Inheritance एक टाइप है जो अभी हमने देखा, वो सिंगल का ही टाइप था। मल्टीपल अभी हमें देखना है, इन्हें हिरार्चिकल हमें देखना है, मल्टी लेवल देखना है और हाइब्रिड देखना है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिए। मेरे चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ये मेरा फेसबुक का पेज है जिसे आप लोग लाइक कर सकते हो और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो आप लोग मुझे आपके डाउट्स कमेंट करके भी पूछ सकते हो। कोई सुझाव है तो आप वो सुझाव भी मुझे दे सकते हो। Thank you.